अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? जी हाँ दोस्तों, मैं SHAHEEN HASAN आपकी दोस्त आपके लिए लेकर आई हूँ आज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो वीडियो में आखिर तक ज़रूर मेरे साथ बने रहिएगा, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं कि आज है थर्टीएथ ऑफ मार्च 2023 और हम बात करेंगे इस बारे में, प्लस साथ में हम बात करेंगे दोस्तों बहुत सारे कुछ ऐसे सवाल जो कि आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे हैं। बहुत हमारे लोग जो हैं, हमारे जो फाउंडर्स हैं या हमारे जो ब्रांड एम्बेसडर्स हैं, वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हैं कुछ सवालों को लेकर के। तो दोस्तों उन सभी सवालों के जवाब मिलेंगे आपको इस वीडियो में, तो वीडियो में ज़रूर आखिर तक बने रहिए और मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी ज़रूर हिट कीजिएगा दोस्तों, ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों बात करते हैं, आज है थर्टीएथ ऑफ मार्च और दोस्तों 2023, यानी कि अगर हम मैं एक साल पीछे जाती हूँ दोस्तों, तो 30 मार्च 2022 की अगर मैं बात करूँ तो वो दिन जो है वो ONPASSIVE में एक हिस्टोरिकल डे बना था। और जब से लेके आज तक अगर हम बात करते हैं दोस्तों, तो बहुत कुछ जो है वो बिल्कुल जो है वो बदल चुका है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल बदल चुका है, क्योंकि 30 मार्च को जो है 2022 में कुछ हमारे ऐसा हुआ था कि मतलब बिल्कुल मैं कहूँगी कि वो ऐसा एक्साइटिंग मोमेंट था सभी के लिए। ऐसा कुछ हुआ था कि आप सोचिए क्या हुआ था, आप सबको अगर याद हो, Burj Khalifa the top, the top of the top in fact हम कहेंगे, यानी कि किसी को दोस्तों वहाँ पर कुछ नहीं पता था एक साल पहले कि ONPASSIVE में आज के दिन जो है वो क्या होने वाला है। और उस टाइम ऐसा भी था कि हमारे बहुत सारे लकी फाउंडर्स थे जो कि हैदराबाद गए थे, या करीब करीब 45 मतलब फाउंडर्स मैं कहूँगी जो कि 6 लाख इंडिया के हमारे फाउंडर थे, उनमें से सिर्फ 45 फाउंडर्स ऐसे जो, जो कि लकी थे और वो हैदराबाद गए थे। और दोस्तों मतलब आप समझिए उन 45 फाउंडर्स में लकी नाम मेरा भी था, मैं भी हैदराबाद गई थी। और वाकई आज के दिन मुझे वही अभी याद आ रहा था कि सुबह सुबह हम एयरपोर्ट गए, उसके बाद ये हुआ, उसके बाद हम वहाँ हैदराबाद गए, फिर हमने सबसे मिले, खाना खाया, ये किया, फिर हम ऑफिस गए। तो एक अलग ही मतलब वो एक्साइटमेंट आज के दिन वो ताज़ा हो गया दोस्तों। तो मैं बहुत खुश हूँ कि मैं उन 45 लकी फाउंडर्स में थी, SHAHEEN HASAN। तो मतलब एक कहते हैं ना, जब मैं हमेशा बात करती हूँ दोस्तों, जब आप कुछ अच्छा करते हैं तो आप आगे आते हैं, और जब आप अच्छा करते जाते हैं तो आप ऊपर आते जाते हैं। तो मैं यही कहूँगी कि आप सबसे भी मेरी यही रिक्वेस्ट है कि देखिए ज़िंदगी में हमेशा आप लोग आगे बढ़ते रहिए और कुछ ना कुछ आप अपना बेस्ट देते रहिए, तो डेफिनेटली आप ज़रूर ऊंचाइयों को छुएंगे। सो उन्हीं ऊंचाइयों को छुआ हमने 30 मार्च 2022 को द टॉप। और दोस्तों ये हाल था कि हम सबने जब देखा कि वहाँ पर जो लाइव शो हो रहा था बुर्ज खलीफा का, उस टाइम तो हमें पता ही नहीं था कि होना क्या है, बट आप सोचिए गूज बम्प थे कि हम लोगों को जो है ना इतना मतलब एक्साइटमेंट, पहले तो वो देख लिया इतने एक्साइटेड होकर के, फिर लगा कि ये हो क्या रहा है, फिर पता चला कि देखिए ये था हमारी कंपनी का उसके ऊपर जो ऐड चल रहा था और उसका इतना ज़बरदस्त वो व्यू था, हमने लाइव देखा। तो वो सारी चीज़ें दोस्तों आज की डेट में बात की जाए तो जब से लेके आज तक अनबिलीवेबल, इतना कुछ Onpassive में चेंज हो गया। कल मुझे एक कमेंट बॉक्स में आया कि मैडम 2018 से लेके आज तक कोई फ़र्क नहीं हुआ, आप कह रही है कि बहुत फ़र्क हो गया। तो शायद वो फ़र्क देखना ही नहीं चाहते दोस्तों, कुछ लोग इतने हमारे नेगेटिव हैं और मैंने उनको रिप्लाई भी यही किया कि भाई शायद आप फ़र्क देखना ही नहीं चाहते। लेकिन दोस्तों हम ऐसे लोगों का कुछ नहीं कर सकते क्योंकि हम यहाँ पर हैं और हम उन चीज़ों को फील कर रहे हैं, हम उन चीज़ों को देख रहे हैं लगातार, हम उनके साथ आगे बढ़ रहे हैं। तो दोस्तों कल के पॉपअप की बात करते हैं तो कल जो पॉपअप था बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग था क्योंकि सारे ही लोग जो है हमारे इतने सारे फाउंडर्स, यूट्यूबर्स और हमारे लीडर्स सब बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे। आखिर क्यों दोस्तों? क्योंकि आज है 30 मार्च और 2023 और बहुत कुछ आपको पता था कि मार्च के महीने में होने वाला है, तो यही जो है एक्साइटमेंट लेवल बहुत ज़्यादा बन रहा था लोगों के अंदर। और उसकी वजह मैं आपको बता दूं दोस्तों, क्योंकि कोई ऐसा है जो कि हमारे लिए एक फ्यूचर तैयार कर रहा है। आज तक कोई किसी के लिए नहीं सोचता, लेकिन यहाँ पर एक ही बंदा है जिसने हमारे बारे में सोचा, मिस्टर ऐश। तो दोस्तों हम सब उन्हीं को सैल्यूट करते हैं कि उन्होंने ह्यूमैनिटी के लिए सोचा और वो लोगों के लिए लगातार आज तक काम करते जा रहे हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं उन सवालों की जो हमारे पास आए और अभी तक कंफ्यूजन लोगों का बिल्कुल ख़त्म नहीं हुआ है। सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों के वाई सी। जी हाँ दोस्तों, के वाई सी को लेके इंडिया का जो सोच है वो बिल्कुल ही अलग है। बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे हैं इंडियन फाउंडर्स के हमारे पास कि इस तरह होगा तो क्या होगा, बच्चों का होगा तो क्या होगा। आपको याद होगा मैंने अभी दो दिन पहले भी आपको के वाई सी से रिलेटेड एक वीडियो दिया था। उसके बाद जो है गुरमिंदर सर ने बहुत ही अच्छा एक वीडियो बना के दिया था के वाई सी को लेकर के, और लग रहा था कि अब हमारे पास के वाई सी को लेके कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। लेकिन दोस्तों फिर भी अगर आप कंफ्यूज हैं तो आज आपको एक बार फिर क्लियर कर देते हैं, बहुत ध्यान से सुनिएगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात आज मैंने आपको बोला तीस मार्च 2023, यानी कि आज की डेट में दोस्तों आपके पास जो भी गवर्नमेंट आईडी है, चाहे वो पासपोर्ट हो, चाहे वो आधार कार्ड हो, चाहे वो पैन कार्ड हो, और चाहे कोई और ऐसा अदर डॉक्यूमेंट जो कि आपका आज की डेट में गवर्नमेंट से इशू हुआ हो, या वो ड्राइविंग लाइसेंस हो, यानी कि गवर्नमेंट ने अगर आपको वो इशू करके दिया है तो बस आप ये समझ लीजिए आपको वही आईडी जो है केवाईसी के लिए यूज़ करनी है। सिंपल, सौ बात की एक बात, आपको वही आईडी जो कि गवर्नमेंट ने आपको इशू करके दी है, आज की डेट में गवर्नमेंट आपको देखती है तो उससे आपको जान जाती है कि आप ही हो SHAHEEN HASAN, तो वही आईडी बस हमें वहाँ पर यूज़ करनी है। उससे आपका नेम एंड एड्रेस वहाँ से वेरीफाई हो जाएगा कि आप SHAHEEN HASAN हो। बहुत ही कंफ्यूजन को बिल्कुल ख़त्म कर दीजिए। कोई इसमें किसी ने पूछा कि इसमें बहुत ज़्यादा टाइम मिलने वाला है या क्या होगा, देखिए टाइम तो ये है दोस्तों, आपकी आईडी है, आपकी आइडेंटिटी आपको वहाँ पर देनी है। अगर आप Onpassive में अपनी आईडी आइडेंटिटी देना चाहते हैं तो आपको प्रूफ करना होगा कि आप SHAHEEN HASAN हो या आप मुकेश हो या आप कुछ भी हो, तो वो आपका प्रूफ आपके पास होगा। इसके लिए कोई टाइम लिमिट नहीं होगी।
एक साल की आपको पता है हमारी फाउंडरशिप रहेगी, वन ईयर की रहेगी, देन आपको रिन्यू करानी पड़ेगी। तो वन ईयर तक भी अगर आप नहीं करोगे तो लॉस आपका है। जितनी जल्दी आप अपनी केवाईसी कंप्लीट करेंगे उतना ही जल्दी आप उसका बेनिफिट ले पाएंगे। फिर दोस्तों एक और हमारे पास सवाल आया रिगार्डिंग फॉर एनडीए कि हमने जो एनडीए साइन किया था वो ओ फाउंडर में किया था। आप सबको याद है कि हमने जो है एनडीए का डॉक्यूमेंट वहाँ पर साइन किया था, जो कि हमारा डिजिटल साइन था, फिंगर से हमने साइन किया था। लेकिन दोस्तों अभी आपको नए डॉक्यूमेंट्स मिलने वाले हैं आपके इकोसिस्टम के, यानी कि ONPASSIVE ecosystem से जो डॉक्यूमेंट आपको आएंगे वहाँ पर अब आपको साइन करना होगा, जो आपके एक्चुअल सिग्नेचर हैं आपको वहाँ पर वही करने हैं और कुछ नहीं करना। ऐसा नहीं कि बैंक में कुछ और है, पासपोर्ट में कुछ और है और वहाँ पर आपने कुछ और साइन कर दिए, क्योंकि साइन दोस्तों हमेशा एक ही होते हैं, वो आपका सब जगह सेम होना चाहिए। तो जिसकी आईडी है वही वहाँ पर साइन करेगा, कोई किसी को मैनिपुलेट करने की कोशिश ना करे कि ये तो मेरे फ्रेंड है, लाओ इनसे साइन करा दूँ या मुझसे आते नहीं है। अगर कोई भी ऐसा करेगा दोस्तों तो उसकी आईडी टर्मिनेट कर दी जाएगी। जैसे एनडीए को लेके दोस्तों एक और सवाल आया हमारे पास कि हमने जो ओ फाउंडर का एनडीए है वो हमने इंग्लिश में साइन किया है, यानी कि आपको पता है वहाँ पर सिंपली हमें नाम लिखना था या मतलब अपने फिंगर से हमने नाम लिखा या जो भी हमने किया। लेकिन दोस्तों हमारे उन्होंने बताया कि हमारे जो बैंक में है वहाँ पर वो हिंदी में साइन होता है, तो क्या कोई फ़र्क आएगा? दोस्तों फ़र्क यही है कि बस आप कोशिश ये कीजिए कि आपके जो भी साइन बैंक में है वही आप अपने एनडीए में कीजिए, वही आप जो है अपने जो भी आपको नए डॉक्यूमेंट्स मिलने वाले हैं ONPASSIVE ecosystem से, सब जगह कहने का मतलब साइन आपका एक ही होना चाहिए। अब एक और क्वेश्चन है दोस्तों जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत ध्यान से सुनिएगा इसको। अभी एक सवाल आता है हमारे पास, क्योंकि हमारे बहुत सारे फाउंडर्स हैं, अगर हम सभी की बात करें तो भाई वन मिलियन प्लस फाउंडर्स अगर हमारे साथ हैं, उनमें से कुछ फाउंडर्स ऐसे भी हैं दोस्तों, कुछ क्या मैं कहूँगी बहुत सारे फाउंडर्स ऐसे भी हैं जो कि गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं। और गवर्नमेंट एम्प्लॉय होने के साथ साथ आपको पता है कि गवर्नमेंट की एक आपको कंडीशंस होती हैं कि आपको जो है गवर्नमेंट अगर आप जॉब कर रहे हैं तो आप गवर्नमेंट जॉब के साथ कुछ नहीं कर सकते, कुछ नहीं कर सकते इन अ सेंस के आपको कुछ और काम करने की अथॉरिटी नहीं होती। फॉर एग्जांपल कोई एमएलएम करना चाहता है तो वो नहीं कर सकता। अगर कोई जेंट्स है तो अपनी वाइफ के नाम पे एमएलएम करे या अपनी बेटी के नाम पे, लेकिन वो अपनी आइडेंटिटी गवर्नमेंट की वहाँ पर यूज़ नहीं कर सकता। क्योंकि हमारे गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को जो है दोस्तों बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि उनकी जॉब है गवर्नमेंट। और अगर गवर्नमेंट को पता चलता है कि कुछ भी आप अदर्स में काम करें तो वो आपको जो है वो गवर्नमेंट जॉब के साथ वहाँ से आपको हटा देते हैं। तो मतलब यहाँ पर कहने का है कि बहुत इन चीज़ों को ध्यान से देखिए कि बहुत घबराने वाली कोई बात नहीं है। लेकिन दोस्तों बहुत सारे लोग परेशान हैं, इसीलिए हमने ये क्वेश्चन यहाँ पर रखा है कि हम उन लोगों को बता दें कि अगर मान लीजिए आपकी मल्टीपल आईडीज़ है और मैं गवर्नमेंट जॉब में मेरी घर की चार आईडीज़ या पांच आईडीज़ और हैं, तो मुझे क्या करना है, मुझे अपनी जो मेन आईडी है उसमें जा कर के हमको जो है इंटर ट्रांसफ़र करना है। इंटरनल ट्रांसफ़र आप कर सकते हैं, वॉलेट टू वॉलेट ट्रांसफ़र करके सारा पैसा अब किसी के भी अकाउंट में डाल सकते हैं, अपनी बेटी के, अपनी वाइफ के, अपने बच्चों के, मतलब आप किसी को भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो उसमें आपकी आईडी का यूज़ नहीं होगा। आपकी उस आईडी की बात हो रही है दोस्तों जो आपको गवर्नमेंट ने दे रखी है, तो आपको उसकी टेंशन नहीं लेनी है क्योंकि आपने उस आईडी को सेपरेट कर दिया है। लेकिन आप फिर भी जो लोग गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं तो वो प्लीज़ ध्यान रखें कि आपको जो है, क्योंकि गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के साथ प्रॉब्लम क्या आती है कि गवर्नमेंट जो है बाद में उनको क्या करेगी, अगर उनको गवर्नमेंट को पता चलेगा कि आपको जो है बहुत सारी चीज़ों में आपके बेनिफिट्स रोक देगी। फॉर एग्जांपल आपके जो आर्मी है, नेवी है, अंडर और या फिर ये सारी चीज़ें, तो वो उनके सब कुछ जो है गवर्नमेंट के अंडर में होता है। तो वहाँ पर आपको थोड़ा सा देखने की ज़रूरत है कि आपके साथ कुछ भी ऐसी प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि गवर्नमेंट के जो बेनिफिट्स होते हैं फिर वो आपको नहीं मिलते, जैसे कि रिटायरमेंट का जो बेनिफिट रहता है आपको पीएफ मिलता है या जो भी कुछ है, तो इस तरह की चीज़ें बाद में हो सकती हैं उन गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के साथ। तो उनके लिए बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी है। उनको क्या करना है, उनको इंटरनल ट्रांसफ़र करना है वॉलेट टू वॉलेट। कम से कम हर आदमी की, मैं जहाँ तक समझती हूँ बहुत ही रेयर है कि किसी की एक आईडी हो, जो मोस्टली लोगों ने जो है दो दो और तीन तीन चार चार आईडीज़ ले रखी हैं। तो आप सोचिए कि कोई भी ऐसी प्रॉब्लम होने वाली नहीं है, तो आप उसको इंटरनल ट्रांसफ़र करके अपनी आईडी को जो गवर्नमेंट की है, आपके गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ जो है, मैं उनकी बात कर रही हूँ दोस्तों, बाकी सब लोग के लिए भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि जिनकी मल्टीपल आईडीज़ हैं वो तो easily wallet to wallet transfer करके अपना पैसा अपनी किसी भी अकाउंट में कर सकते हैं। सेम बात जो है बच्चों के साथ आती है कि हमने अपने बच्चों की आईडीज़ अगर लगा रखी हैं दोस्तों और वो अठारह साल से कम है, तो उनकी आईडी का पैसा भी हम अपनी आईडी में ट्रांसफ़र करेंगे और हम उसको वहाँ से विड्रॉ लगा देंगे। तो बहुत ही सिंपल है। तो इसको लेके इतना कन्फ्यूज़न है लोगों में, इतना कन्फ्यूज़न है कि मैं उनको बताती रहती हूँ दिन भर और उसके बाद भी उनके क्वेश्चंस ख़त्म नहीं होते। एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों मेरे पास बार बार आ रहा है कि बहुत सारे लोगों के फ़ोन्स आ रहे हैं कि हमें जो है अपना पासवर्ड चेंज करना है और हमें जो है कोई कह रहा है हमें अपना नाम चेंज करना है। तो बिल्कुल सिंपल है। पहली बात तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, ओ फाउंडर में आपका कोई भी चेंज नहीं हो सकता क्योंकि वहाँ पर चीज़ों को लॉक कर दिया गया है। अब आपको ये सारी चीज़ें जो चेंज करनी है, आपको सिंपली अपने ONPASSIVE ecosystem में जाना है, वहाँ पर आपको प्रोफाइल क्लिक करना है। प्रोफाइल में जब आप जाएंगे तो वहाँ पर आपको एडिट पर क्लिक करना है। एडिट पासवर्ड भी हो जाएगा आपका, आपका जो है फ़ोन नंबर भी एडिट हो जाएगा और आपका दोस्तों नाम भी एडिट हो जाएगा। तो सिंपली आप वहाँ पर एडिट जो भी आपको करना है, अपना नाम, या जैसे अभी किसी का आया कि मेरे पास नाम में मेरे एल नहीं लगा है लास्ट में, तो कोई बात नहीं, अगर आपके नहीं लगा है तो आप वहाँ जाके एडिट कर दीजिए और नाम का वहाँ पर एल लगाकर आप अपनी एडिट जो भी करेंगे उनको आपको वहाँ पर एडिट, वहाँ पर सेव लिखा है, आपको सेव ज़रूर करना है। आप सेव कर देंगे then उसके बाद आपका प्रोफाइल चेंज हो जाएगा। तो बिल्कुल ये भी बहुत सिंपल है। तो जो छोटी छोटी चीज़ें हैं दोस्तों, थोड़ा सा ध्यान दीजिए और इतना कन्फ्यूज़न मत क्रिएट करिए अपने लिए भी और दूसरे लोगों के लिए भी। तो इससे बहुत लोगों को भी प्रॉब्लम होती है और जिनसे आप बार बार सवाल पूछते हैं उनके लिए भी। अभी मैं एक बात और बोलूँगी दोस्तों, जितने भी लोग मुझे सवाल पूछते हैं तो प्लीज़ मुझे मैसेज किया कीजिए, वॉइस नोट कर दीजिए या आप मैसेज कर दीजिए टैक्स या कुछ भी, ताकि हम आपको वहीं पर रिप्लाई करेंगे, क्योंकि दिन भर फ़ोन्स आते हैं और बहुत मुश्किल हो जाता है आज के इस वक्त के, क्योंकि अभी आपको पता है रमज़ान चल रहे हैं तो बहुत हमारा रोज़ा भी होता है, दिन भर बात भी करनी होती है। तो प्लीज़ मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, कोई भी आपकी बात है, कोई भी आपका सवाल है तो आप हमें वॉइस नोट कर दीजिए व्हाट्सएप पे या आप मैसेज कर दीजिए, जैसे भी है, तो आपको डेफिनेटली रिप्लाई मिल जाएगा। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही। वीडियो इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए ताकि सबका जो कन्फ्यूज़न है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाए। तो अभी के लिए दोस्तों इतना ही। Thank you so much, bye bye, take care.